हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस टॉपिक में हम पुरा पाषाण काल से पहले किस प्रकार से मानव की उत्पत्ति हुई उसके बारे में डिस्कस करेंगे और उनका विकास कैसे हुआ ये भी देखेंगे और साथ ही देखेंगे कि भारत में पुरा पाषाण काल के अवशेष जो हैं वो सर्वप्रथम कहाँ से प्राप्त हुए हैं। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। धरती की आयु 450 करोड़ वर्ष आंकी गई है। यह महज दो लाख वर्ष पहले मानव जाति प्रकट हुई थी। बीसवीं शताब्दी में प्राकृतिक विज्ञान में अभूतपूर्व विकास हुआ, जिससे हमारी धरती के इतिहास के विषय में समझ बढ़ी। विशेष रूप से अनुवांशिकी के माध्यम से प्रजातियों के जैविक विकास के जटिल प्रक्रियाओं का ज्ञान बढ़ा। यानी कि अभी हमें बहुत लाखों साल पूर्व हमें नहीं पता चला था कि हमारे जो पूर्वज थे वो क्या थे। अभी बीसवीं शताब्दी से ही जब अनुवांशिकी के बारे में हमने जानना शुरू किया, तभी से हमारा जो जानने का सोर्स है वो बढ़ता है। आगे है भूगर्भ शास्त्रियों के द्वारा धरती के इतिहास को चार युगों में बांटा गया है, जो धरती यानी पृथ्वी पर जीवन के विकास में विभिन्न क्रमों से संबंधित रखते हैं। प्राथमिक, जिसको पैलियोजोइक युग बोलते हैं, द्वितीय युग मेसोजोइक युग बोलते हैं, तृतीय तृतीय तथा क्वाटरनरी को सेनोजोइक बोलते हैं। इसमें स्तनधारियों का युग था और पुनः सात भागों में इसका डिवाइड किया जाता है, लेकिन अंतिम जो है प्लेस्टोसीन और हेलोसीन। प्लेस्टोसीन का जो समय था वो वन पॉइंट सिक्स लाख वर्ष पूर्व था और जो हेलोसीन का था वो दस हज़ार वर्ष पूर्व था। चूँकि ये वाला जो वीडियो है पूरा पाषाण काल से पहले की अवस्था क्या रही थी उनको समझने के लिए ये वाला वीडियो बनाया जा रहा है। तो हम तुरंत ही पूरा पाषाण काल शुरू कर दें उसका, उसके बारे में जानने, उससे बेहतर है कि उसके पहले की क्या परिस्थितियाँ रही होंगी। तो ये वाला वीडियो उसी से संबंधित जानकारी देगा और समझने का प्रयास कराएगा। यह होमिनिड विकास की दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण था। जीव विज्ञान में विकास का अर्थ किसी प्रजाति स्पीशीज की जनसंख्या में क्रमिक परिवर्तन है, जो पीढ़ी दर पीढ़ी होने वाले जीन आवृत्ति में बदलाव और प्राकृतिक चयन जो पर्यावरण के साथ अनुकूल अनुकूलन पक्षपात के परिणाम स्वरूप होता है। कई बार नई प्रजातियों की इसी क्रम में उत्पत्ति भी होती है। यानी कि एक जो जीन यहाँ पर बताया गया है, उसकी आवृत्ति में बदलाव धीरे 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 होता है और पर्यावरण के साथ अनुकूल का जो परिणाम होता है, ये होता है कि एक नई प्रजाति का उत्पत्ति हमें देखने को मिलता है। मानव प्रजाति में अनेक वर्ण, चेहरे, बाल के रंग अथवा कदकाठी आकार के आधार पर बांटा जा सकता है, परंतु जीव विज्ञान की दृष्टि से आधुनिक मनुष्य हैम होमो सेपियंस प्रजाति के हैं। इसमें होमो होमोसेपियन का जो अर्थ है वो कल्पनाशील मानव होता है, जिनमें दूसरा सेपियंस मनुष्य की उपजाति है। आगे देखते हैं, पूरा मान पूरा मानव शास्त्रियों ने जीवाश्मों के साक्ष्य का उपयोग कर आदिम मानव के जैविक एवं सांस्कृतिक विकास क्रम की कहानी अलग अलग हिस्सों को जोड़ने की कोशिश की है। मस्तिष्क का विस्तार, क्रेनियल क्षमता, जांघ श्रेणीय संरचना परिवर्तन और दो पांव पर चलने की प्रक्रिया तथा भोजन संबंधी व्यवहारों में बदलाव से आया। दांत संरचना परिवर्तन आदि को पहचाना जा सकता है। आरंभिक मानव में सांस्कृतिक विकास क्रम में पत्थर के औजारों का निर्माण, किसी प्रकार के सामाजिक संगठन का उदय, भाषा का जन्म और सांकेतिक चिंतन की क्षमता के विकास को गिना जा सकता है। यानी कि पत्थर के औजारों का निर्माण किस प्रकार से हुआ है तो उनको समझकर हम मनुष्य का डेवलपमेंट किस प्रकार से हो रहा है इसका भी हम एक प्रकार से आकलन कर सकते हैं और किस प्रकार से उनमें सामाजिक संगठन का उदय होता है, भाषा का विकास होता है, इसकी भी हम जो डेवलपमेंट है वो इन्हीं के माध्यम से देख सकते हैं। अज्ञात ज्ञात होमिनिड सर्वप्रथम होमिनिड ऑस्ट्रेलोपिथेकस जो चवालीस से अठारह वर्ष पूर्व के बीच के हैं, इनके अवशेष जो हैं वो अफ्रीका में मिले हैं। अभी हम जो देख रहे हैं वो पूरे वर्ल्ड में देख रहे हैं कि किस प्रकार से मानव की उत्पत्ति होती है। इसके बाद हम देखेंगे कि भारत में किस प्रकार के मानव हमें देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर जो बात की जा रही है वो पूरे वर्ल्ड को लेकर की जा रही है। इससे पहले ऑर्डिपिथेकस या ऑस्ट्रेलियन ऑस्ट्रेलियोपिथेकस रेमिडस पिंगस एप यानी कि बानर और होमिनिड के किसी पूर्वज से विकसित हुआ था, जो चवालीस लाख वर्ष पूर्व अफ्रीका उप सहारा में इसकी उत्पत्ति है, जो डेवलपमेंट है वो यहाँ पर देखा गया है। ऐसा संभव है कि ऑस्ट्रेलो ऑस्ट्रेलोपिथीसीन द्वारा प्राकृतिक रूप से उपलब्ध उपकरण उपयोग में लाए गए हों, परंतु औजारों के निर्माता के रूप में नहीं जाना जाता है। यानी कि यहाँ पर जो ऑस्ट्रेलोपिथीसीन है, उन्होंने औजार का प्रयोग तो किया, लेकिन सिर्फ़ प्राकृतिक रूप से, यानी कि प्रकृति में जो भी उन्हें औजार के रूप में मिला, उन्होंने वही इस्तेमाल किया। लेकिन उनको ये नहीं कह सकते कि वो औजार के निर्माता थे। आगे देखते हैं, लगभग 20 लाख वर्ष पूर्व केन्या के कूबी तथा तंजानिया के ओल्डुवाई गॉर्ज जैसे स्थानों पर पहले होमोजेनस के प्रतिनिधि होमो हैबिलिस का आगमन हुआ। लगभग 25 लाख वर्ष पहले इथो, इथियोपिया में हादार नामक स्थान पर पहला पत्थर का औजार पाया गया। सत्रह वर्ष पूर्व पहला होमो इरेक्टस का पूर्वी अफ्रीका में आगमन हुआ। यहीं से यह अफ्रीका, एशिया और यूरोप में फैल गई। प्रथम होमो सेपियंस पाँच लाख वर्ष पूर्व के आसपास प्रकट हुए थे। एक लाख तीस हजार वर्ष पूर्व होमोसेपियंस नियंडर नियंडरथालेसिन्स यानी नियंडरथल के प्रमाण पश्चिमी और मध्य एशिया तथा यूरोप में मिलते हैं। यहीं से होमोसेपियन का उदय हुआ था। ऐसा माना जाता है कि नियंडरथल से ही होमोसेपियन का उदय हुआ था। अफ्रीका और यूरोप के बाहर एशिया के विभिन्न भागों में होमी होमिनिड के अवशेष मिले हैं। 10 से 20 लाख वर्ष पूर्व जावा से होमो इरेक्टस के अवशेष पाए गए, परंतु इनसे जुड़े पत्थर के औजार नहीं मिले हैं। चीन के दक्षिण पश्चिम में स्थित जौकोडियन गुफा से 5.8 से 2.5 लाख वर्ष पूर्व के होमो इरेक्टस के अवशेष मिले हैं। बीस हजार से अधिक पत्थर के औजार तथा 96 स्तनधारी प्राणियों के अवशेष प्राप्त हुए हैं। ऐसा संभव है कि होमो सेपियंस का विकास अफ्रीका में हुआ और बाद में ये एशिया, यूरोप और विभिन्न भागों में फैल गए। यानी कि यहाँ पर ये मानना है कि अफ्रीका में जो है वहाँ पर एक कोई बानर आदमी बना और वहीं से फिर वहाँ से ही सारे जो वर्ल्ड में सारे आदमी मतलब धीरे धीरे उनका डेवलपमेंट होता गया और जैसी जलवायु उनको मिली उसमें वो परिवर्तित हो गए। या फिर ऐसा हो सकता है कि होमोसेपियंस से आधुनिक मानव की उत्पत्ति अलग अलग लगभग साथ साथ हुई है। या तो अफ्रीका से एक वानर निकलकर जो मनुष्य बनता है बाद में ऐसा हुआ होगा, या फिर कई जगह कई वानर एक साथ ही मानव के रूप में आए होंगे, ऐसा भी कहा जा सकता है।
अब हमने देखा कि ऑस्ट्रे ऑस्ट्रेलोपिथिकस और ये सारी चीज़ें तो हम एक चार्ट के रूप में देखते हैं जिससे हमें और अच्छे से समझ में आएगा। तो सबसे पहले जो है वो ऑस्ट्रेलोपिथिकस है, जो मानव कपि का प्रथम जीवाश्म माना जाता है। प्रोफेसर रेमंड डार्ट ने जो 1924 में इसको, इस जीवाश्म को अफ्रीका के ट्वांग के पास 5.6 वर्ष पूर्व बच्चे की खोपड़ी जो कंकाल मिला था, वो एक बच्चे की खोपड़ी थी और इस जीवाश्म को आदि मानव की संज्ञा उन्होंने दी थी, प्रोफेसर रेमंड डार्ट ने। अब आ, अगले आगे आता है होमो हैबिलस। तो जो है होमो हैबिलस है, यह जीवाश्म प्रोफेसर लीकी ने खोजा और अल्डुवाई नामक स्थान यानी अफ्रीका में 1960 से तिरसठ के बीच में इनका अध्ययन किया। प्लेस्टोसीन युग में पृथ्वी पर ये जो हेमो हैबिलिस है जो है वो प्लेस्टोसीन युग में पृथ्वी पर रहता था और हथियारों का निर्माण करने वाला ये प्रथम मानव कहा जाता है और इन्हों, इन्होंने जो प्रथम बार हाथ का उपयोग करना सीखा था। इसके बाद जो मानव आते हैं वो होमो इरेक्टस। डॉक्टर यूजीन डुबाइस ने अठारह सौ बानवे ईस्वी में पूर्वी जावा में, अब जो होमो इरेक्टस है इसको दो भागों में बांटते हैं, जावा कपि मानव और पीकिंग मानव। तो जावा कपि मानव में यूनिस डू बाय बायस ने अठारह सौ बानवे में पूर्वी जावा में स्थित ट्रिनिल गाँव के निकट सोलो नदी के पास एक कपि या मानव को खोजा। डुबायस ने इसे पिथेकॉन्थ्रोपस इरेक्टस कहा और ये जो है चीन अफ्रीका में भी मिलते हैं। और जो जावा कपि मानव है, ये मतलब एक आदमी जो मानव कपि है वो दूसरे कपि यानी कि एक दूसरे को नरभक्षी ही थे, तो एक दूसरे को भी खा सकते थे, ये वाली प्रवृत्ति इनमें थी। अब आते हैं पीकिंग मानव। पीकिंग मानव जो है डब्ल्यू सी पाई ने 1924 में खोजा था। चीन के पीकिंग के पास गुफाओं में खोजे गए। औजार का इनका अच्छी तरह से प्रयोग करना जानते थे, साथ ही आग का प्रयोग भी ये करते थे। पाई ने इनको सीनेंथ्रोपस पीकिनेनवस नाम दिया था पीकिंग मानव को। इनकी जो बातचीत करने की क्षमता थी वो काफ़ी डेवलप थी।
ऐसा माना जाता है। अब होमो इरेक्टस के बाद आते हैं नियंडरथल। नियंडरथल जो है, जर्मनी के नियंडरथल घाटी गुफा से इसके जीवाश्म मिलते हैं, इसलिए इसको नियंडरथल कहते हैं। यूरोप, एशिया तथा अफ्रीका के दूर दूर तक ये फैले हुए थे। सीधे खड़े होकर तथा तेज चलने की क्षमता इनमें विकसित हो चुकी थी। गुफाओं में रहते थे तथा गुफाओं में रहते थे। साथ ही संस्कृति यहाँ पर ये देखने को मिलता है कि एक व्यक्ति जब गुफाओं में तब रहेगा जब उसको खाने की खोज करनी बाहर नहीं जानी पड़ेगी। तो इस इस प्रकार से एक सांस्कृतिक विकास का सूचक यहाँ पर हमें दिखाई देता है नियंडरथल मानव में। और साथ ही ये भी कहा जाता है कि नियंडरथल और क्रेग क्रोमैग्नन जो मानव है, इन दोनों में विवाह संबंध भी स्थापित हुए थे। तो यहाँ पर ये भी ऐड कर सकते हैं, मैंने यहाँ पर लिखा हुआ नहीं है। तो, तो जो क्रोमैग्नन है उनका जो मस्तिष्क क्षमता जो थी वो काफ़ी अधिक थी। अब उसके बाद जो हमें दिखाई देते हैं मतलब जो साक्ष्य मिले हैं वो हेमोसेपियंस के मिले हैं, जिसका आधुनिक इतिहास पच्चीस हज़ार वर्ष पूर्व ही पुराना है और इसको ही आधुनिक मानव की संज्ञा दी जाती है। अब यहाँ से जो हेमोसेपियन है, अब यहाँ से जो पूरा पाषाण काल है अब यहाँ से शुरू होगा। तो यहाँ तक हमने समझा कि किस प्रकार से जो मानव की उत्पत्ति है, कौन-कौन से मानव हमें आज तक की उसमें मिले हैं, तो ये हमने एक क्रम उनका देखा। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही है, इसके भी बहुत सारे पार्ट डिवाइड किए गए हैं, तो हमें उतना गहराई में नहीं पढ़ना, हमें सिर्फ एक क्रम पढ़ना है कि किस प्रकार से मानव का डेवलप हुआ है। अब आगे देखते हैं कि जो हेमोसेपियंस है, कुछ व्यक्ति इसे जावा मानव का सीधा वंशज भी मानते हैं, यानी कि जो हेमोसेपियंस है वो जावा मानव, यानी कि जो चीन में मिला था जावा मानव हेमो इरेक्टस, इसी के वंशज जो है वो है हेमोसेपियंस है। अब आगे देखते हैं कि भारतीय उपमहाद्वीप में, ये तो हमने देखा था कि पूरे ओवरऑल वर्ल्ड में किस प्रकार से डेवलपमेंट होता हमें नजर आता है। अब हम देखते हैं कि भारत महा उपमहाद्वीप में होमिनिड अवशेष कहाँ कहाँ प्राप्त हुए हैं और किस प्रकार से प्राप्त हुए हैं, तो इसका एक प्रकार से डिस्कस कर लेते हैं। उन्नीसवीं सदी से शिवालिक हिमालय से नर वानरों के अवशेष पाए गए और इनके जो नाम दिए गए हैं वो रामापिथेकस, शिवापिथेकस, ब्रह्म ब्रह्मपिथेकस।
और ये एशिया, अफ्रीका, यूरोप के भी इनसे प्रमाण मिलते हैं। मतलब कि रामापिथेकस, शिवापिथेकस, ये एशिया, अफ्रीका, यूरोप में भी इनका जो प्रमाण है वो दिखाई देते हैं या फिर मिले हुए हैं। रोचक इनके नाम दिए गए चूँकि राम जैसे त्रिदेव होते हैं उसी के नाम, त्रिदेव के नाम से ही इनके रोचक नाम रखे गए हैं। संयुक्त रूप से शिवालिक के देव वानर की संज्ञा इनको दी गई। मतलब इन तीनों जो वानर हैं उनको देव वानर की संज्ञा दी गई। अब आगे देखते हैं सन उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में उत्तरी पश्चिमी अफ़गानिस्तान में हुई दुपरी में एक जीवाश्म जीवाश्म की खोज की गई, जो नियंडरथल के अवशेष थे, किंतु जीव विज्ञान की दृष्टि से आधुनिक मानव से मिलते जुलते थे। पत्थर औज़ार के आकलन से इनको मध्य पाषाण युग का माना गया है, यानी कि ये पूरा पाषाण का नहीं है, मध्य पूरा मध्य पाषाण काल का है। आगे जो मिलते हैं श्रीलंका का फाहियन लेना और बाटा डोम्बा लेना और बेबी, बेली लोना और अलनेना की गुफा से सैंतीस हज़ार और दस लाख पाँच सौ, दस हज़ार, सॉरी, दस हज़ार पाँच सौ वर्ष पूर्व के बीच के आधुनिक मानव के पूरा अवशेष प्राप्त यहाँ पर हुए हैं श्रीलंका से। सन उन्नीस सौ नाइनटीन एटी टू में होशंगाबाद से 40 किलोमीटर उत्तर उत्तर पूर्वी में नर्मदा के उत्तरी तट पर हथनोरा नामक गाँव से भारतीय भू वैज्ञानिक सर्वेक्षण के अरुण सोनकिया को कुछ होमिनिड अवशेषों की प्राप्ति हुई। उन्हें बलुआ बलुआही बजरी में दबे हुए और एक मस्तिष्क क्रोनिय क्रोनियम हड्डी तथा साथ ही कुछ अन्य प्रकार के स्तनधारियों की हड्डियाँ और अनुशीलन औज़ार मिले हैं। अशुलियन अशुलियन औज़ार मिले हैं, यानी कि औज़ार बनाने का औज़ार के बहुत सारा ढेर, तो उनको अशुलियन औज़ार कहते हैं। साथ ही जो होमिनिड अवशेष है वो तीस तीस वर्ष की युवती का जो अवशेष है वो मिला है। अब आगे देखते हैं, इसे होमो इरेक्टस की श्रेणी में रखा गया था तथा इसे होमो इरेक्टस नर्मदादेंसिस नाम दिया गया। कुछ विद्वानों के अनुसार यह होमोसेपियन श्रेणी प्रारंभिक का अवशेष है। साथ ही जो इसका जो समय पीरियड है वो पाँच लाख वर्ष पूर्व आका, आंकी गई है, जो मध्य पाषाण काल के हैं। तो ये भी मध्य पाषाण काल के हैं और ऊपर जो देखा था वो भी मध्य पाषाण काल का था। आगे देखते हैं सन 1982 और 1992 के बीच नर्मदा घाटी क्षेत्र में और उत्खनन या फिर और खोजें हुई, जिससे 1997 में ए आर सांख्यान ने पूर्व मानव कपाल के अंश को खोजा, जो पाँच लाख से दो लाख वर्ष पूर्व था। ये भी जो जीवाश्म था वो भी एक महिला का ही था। अब आगे देखते हैं सन 2001 में पी राजेंद्रन केरल विश्वविद्यालय के इतिहास विभाग के एक शिक्षक थे। उन्होंने विल्लुपुरम जिला के ओई ओडीई में एक शिशु, उनको शिशु कपाल मिला। यह जो है वो उच्च पुरापाषाण कालीन औजार की, यहाँ से उन्होंने उच्च पुरापाषाण कालीन औजार भी प्राप्त किए। तो ऐसा माना जाता है कि ये जो कंकाल है ये उच्च पुरापाषाण काल का हो सकता है। और यहाँ जो वर्ष है वो एक लाख छियासठ हजार वर्ष पूर्व निर्धारित की गई है। अब यहाँ पर हम मैप के माध्यम से देखेंगे कि वो जगह हमने जो अभी थोड़ी देर पहले पढ़ी वो कहाँ कहाँ पर है। तो उपमहाद्वीप में होमिनिडे अवशेष के प्राप्त स्थल, तो जो अफगानिस्तान वाला है लुई द्रुपी वो यहाँ है, नर्मदा वाला जो हथनौरा वो यहाँ है, और जो ओई ओडी है तमिलनाडु में वो इस क्षेत्र में है। और श्रीलंका के देखें तो वेली लेना और फाहियन लेना और वाटाडोम्बा जो है वो इन क्षेत्रों में है। तो इस प्रकार से अगर हम मैप भी साथ ही साथ देखते जाएँगे तो हमारा जो पढ़ने का तरीका है, जो ढंग है, वो एक एक नए तरीके से होगा और हमें चीज़ें याद रहेंगी। अब आगे देखते हैं कि किस प्रकार से पूरा जलवायु चक्र यानी कि जो परिवर्तन होता है, जलवायु परिवर्तन, उससे मानव का किस प्रकार से डेवलपमेंट होता है। क्योंकि अगर जब तक जलवायु का परिवर्तन नहीं होगा तो उससे मानव का डेवलपमेंट भी नहीं हो पाता। तो यहाँ पर जलवायु का परिवर्तन भी इम्पोर्टेंट है। प्रागैतिहासिक काल के लोग जिस पर्यावरण में रह रहे थे वह हमारे पर्यावरण से भिन्न था, यानी कि आज जैसा हम वातावरण देख रहे हैं वैसा यहाँ उस समय बिल्कुल भी नहीं था। कुछ परिवर्तन उन दिनों हुए जब पृथ्वी पर मानव सम यानी होमिनिड प्रजातियों का उदय भी नहीं हुआ था, यानी कि यानी कि जलवायु का परिवर्तन तब से है जब प्रजातियों का उदय भी नहीं हुआ था, जब से पर, जो जलवायु है या इन्वायरमेंट है जब से चेंज होता नज़र आता है। कई करोड़ वर्ष पहले यह प्रायद्वीप उस विशाल भूखंड का हिस्सा था जिसे भूगर्भ शास्त्री गोंडवाना लैंड कहते हैं। उस भूखंड में ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका और अंटार्कटिका सभी जुड़ा हुआ था। यानी कि आज हम जितने भी भाग अलग अलग देख रहे हैं, एक समय ऐसा था कि सारे अमेरिका अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया सारे एक ही उसमें मतलब एक ही उसमें जुड़े हुए थे। एक समय में आकर ये भूभाग खंडित हो गए। मतलब ऐसा समय आया, अब पृथ्वी के आंतरिक परिवर्तन हुआ और ये खंडित हो गए। तब भारतीय भूभाग वाला हिस्सा प्रतिवर्ष, तब से मतलब जो भारत का हिस्सा है प्रतिवर्ष 20 सेंटीमीटर की दर से उत्तर की ओर खिसकने लगा और अंततः एशियाई भूभाग से जाकर मिल गया। यह घटना पाँच से 3.5 करोड़ वर्ष पूर्व मानी जाती है। यह पृथ्वी के अंदरूनी परतों में भारी वितर्कनिक गतियों के परिणाम स्वरूप हुआ था। यानी पृथ्वी के आंतरिक गति गतियों से ये जो परिणाम है वो निकलकर सामने आता है। भारतीय भूभाग तथा एशियाई प्लेट की टकराहट और सतत दबाव के कारण तिब्बत के पठार और हिमालय का उदय हुआ। हिमालय से निकली नदियाँ आपस नदियाँ अपने साथ विशाल मात्रा में पहाड़ों की मिट्टियाँ और मिट्टी और गाद लेकर नीचे आने लगी, जिसका परिणाम ये हुआ कि उत्तर में उर्वरक उर्वरक मैदान के रूप में सामने आता है। धरती के परतों में निर्वर्तन की प्रक्रिया अभी भी जारी है, यानी कि ऐसा नहीं है कि उस समय परिवर्तन हो गया तो आज के टाइम पे कोई परिवर्तन नहीं होगा। ये जो परिवर्तन है ये निरंतर चलता ही रहता है। भारतीय प्लेट एशियाई प्लेट को फाइव सेंटीमीटर प्रति वर्ष की दर से ऊपर धकेल रहा है। हिमालय और तिब्बत के पठार अभी भी प्रतिवर्ष पाँच से दस मिलीमीटर की दर से ऊपर उठ रहे हैं, यानी पर्वतों का जो ऊंचाई है वो भी बढ़ रही है। इसी कारण से बीच बीच में भूकंप आते रहते हैं और नदियों में भी भारी परिवर्तन होता रहता है। तो जो आज हम भूकंप अभी जैसे कुछ कल ही आया था, तो ये उन्हीं की वजह से हो हो रहा है।
पूरा जलवायु चक्र की विशेषताओं का अध्ययन प्राग इतिहास का महत्वपूर्ण अंग है। 1985 से 85 में एच टी टेरा और टी टी पीटरसन द्वारा सोहन नदी पोदवार पठारीय क्षेत्र जो वर्तमान पाकिस्तान घाटी के संदर्भ में किया गया। इसके द्वारा क्षेत्र में बहुत पुरापाषाणकालीन औज़ार प्राप्त हुए। उसके बाद 1930 में एल ए कोमी, कोम, केमियार्ड और एम सी बर्किट ने आंध्र प्रदेश के पूर्वी घाट क्षेत्र में अध्ययन किया, जिसके अंतर्गत प्रागैतिहासिक पत्थर के औजारों का स्तर विन्यास तथा उनकी अनुम, अनुमानित जलवायु परिस्थितियों की तुलना की गई। सोन नदी घाटी उत्तरी उत्तरी मध्य प्रदेश तथा बेलन नदी घाटी दक्षिणी उत्तर प्रदेश में हुए अध्ययन से गंगा की दक्षिणी सहायक नदियों में मौसम नदी तंत्र और तथा पाषाण कालीन बस्तियों के बीच संबंध का अनुमान लगाया। ये किसके द्वारा लगाया? क्लार्क एंड विलियम, विलियम्स के द्वारा 1986 में। आगे देखते हैं, प्लेस्टोसीन के अंतिम काल में यहाँ की जलवायु अधिक ठंडी तथा शुष्क हो गई। यहाँ अधिक नर्म और नमीयुक्त जलवायु वाला था, जिससे घास के मैदान कम हुए और जो वनों के प्रदेश है वो ज़्यादातर हो गए, मतलब ज़्यादा उत्पन्न हो गए। आज जो हम रेगिस्तान का क्षेत्र देखते हैं, प्राकृतिक रूप से सतह पर जल का अभाव था, केवल वर्षा के दिनों में तालाब, कुएँ और नहरों में उपलब्ध होता था। 1985 में मिश्रा और राजगुरु के द्वारा डिडवाना और नागौर जिलों का अध्ययन किया गया। विशेष रूप से डिडवाना और नागौर जिलों का अध्ययन किया गया। किसके द्वारा? मिश्रा और राजगुरु के द्वारा। तब से यह पता चला कि यहाँ प्लेस्टोसीन काल का मौसम बहुत भिन्न था। प्लेस्टोसीन के अंतिम काल को छोड़कर यहाँ भूमिगत जल सदा मौजूद था तथा वनस्पति एवं जीव जंतुओं के से ये मतलब भरपूर था। खारे पानी की झीलों से सूचना मिलती है कि मध्य हेलोसीन काल में वर्षा पर्याप्त मात्रा में होती थी। इसी अवधि में, इसी समय काल में यहाँ सर्वाधिक प्रागैतिहासिक सभ्यता का विकास हुआ होगा, ऐसा अनुमान लगाया जाता है। लेकिन अभी तक जो वर्तमान है उसमें इस तरह के कोई भी जो अवशेष हैं वो प्राप्त नहीं हुए हैं। सिर्फ एक अनुमान है, चूँकि यहाँ पर जो पर्याप्त वर्षा जो मध्य हेलोसीन काल में होती थी, उसके आधार पर ये अनुमान लगाया जाता है कि सर्वाधिक प्राग प्रागैतिहासिक सभ्यता का विकास यहीं से हुआ होगा। अब एक क्रम देख लेते हैं कि पुरापाषाण काल को शुरू करने से पहले भारतीय पुरापाषाण का वर्गीकरण किस प्रकार से किया गया है। तो यहाँ पर कुछ शब्दावली हैं, यानी कि पूरा पाषाण काल को, जैसे कि हमें सबको पता है कि पूरा पाषाण काल को तीन भागों में बांटा है, निम्न पुरा पाषाण काल, मध्य पुरा पाषाण काल, उच्च पुरा पाषाण काल। और उसके बाद मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल, ये दो अलग हैं। पूरा पाषाण के अंतर्गत तीन और सब और बाकी में सिर्फ एक एक है। तो अब ये तीन इसलिए हैं क्योंकि इनका जो समय पीरियड है वो बहुत ज़्यादा था, इसलिए इसको समझने के लिए तीन भागों में डिवाइड किया, निम्न पुरा पाषाण काल, मध्य पुरा पाषाण काल और उच्च पुरा पाषाण काल। जो निम्न पुरा पाषाण था वो निम्न प्लेस्टोसीन युग में था। इसके जो औजा, औजार थे वो कोर औजार थे, हस्त कुठार थे, क्लीवर था, चॉपिंग औजार था। यानी कि जो अस्त्र शस्त्र हैं, मतलब जो औजार है, अस्त्र शस्त्र तो नहीं, सिर्फ जो औजार हैं पत्थर के वो कम मात्रा में और शुरुआती इसमें मिलते हैं। और जो जीवन शैली थी वो आखेट मतलब शिकार करना और भोजन को इकट्ठा करना ही सिर्फ था। अब आते हैं मध्य पुरा पाषाण काल में। मध्य पुरा पाषाण काल में मध्य प्लेस्टोसीन, इसमें जो ब्लैक औजार हैं लेवालाइस तकनीक से तैयार किए गए कोर द्वारा बने गए औजार इसमें हमें ज़्यादातर देखने को मिलते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि यहाँ पर जो औजार हैं सिर्फ यही मतलब यही चल रहे थे, ये वाले औजार जो है वो ख़त्म हो गए थे, ये भी साथ में चल रहे थे, लेकिन जो ज़्यादातर अधिक मात्रा में है वो फ्लैक वाले औजार यहाँ पर मिले हैं। यहाँ की जीवन शैली जो थी वो भी आखेट और संग्राहक ही थी। आगे देखते हैं उच्च पुरापाषाण काल में उच्च प्लास्टोसीन युग था। फ्लैक पर बने ब्लेड जैसे समांतर फलक ब्लेड और ब्यूरिन वाले जो औजार हैं वो बनाए जाने लगे। और यहाँ पर जीवन शैली भी आखेट और संग्रहण ही मतलब भोजन इकट्ठा करना ही यहाँ पर इनकी जीवन जीवन शैली थी। तो इस प्रकार से हमने ये तीनों जो समय है उसको देखा और यहाँ पर सिर्फ आखेट और संग्राहक की ही जो जीवन शैली हमें दिखाई देती है वो है। अब मध्य पाषाण काल देखें तो मध्य पाषाण काल में हेलोसीन युग था। माइक्रोलिथिक सूक्ष्म औजार यहाँ पर प्राप्त होते हैं, यानी कि पूरा पाषाण काल के जो औजार हैं वो अब उनसे छोटे होने लगे, तो माइक्रो माइक्रोलिथ या सूक्ष्म औजार कहे गए। अब यहाँ पर शिकार भी कर रहा है और भोजन भी इकट्ठा कर रहा है, साथ ही मछली पकड़ना तथा पशुपालन का आरंभ उसने सीख लिया। यानी कि यहाँ पर अब जो है वो मानव ज़्यादा स्थायी रूप से दिखाई देता है। और उसके बाद आता है नवपाषाण का। नवपाषाण काल को हेलोसीन युग बोलते हैं। इसमें स्लेट, चमकीले हस्त कुठार और पूरा पाषाण, पूरा कुठार भी जो औजार थे वो उनके थे। अब इसमें पशुपालन और कृषि पर आधारित खाद्यान्न उत्पादन किए जाने लगे, यानी कि यहाँ पर खाने का जो स्तर है वो और ज़्यादा उभर कर आता है। तो समाज, संस्कृतियाँ जो भी हैं इस नवपाषाण काल में ही डेवलप होती हमें नज़र आती हैं। तो इस प्रकार से हमने चार्ट के माध्यम से देखा कि किस प्रकार से पूरा पाषाण काल का वर्गीकरण हुआ। अब आगे जो वीडियो आएँगे उसमें हम पूरा पाषाण काल को और अच्छे से देखेंगे किस प्रकार के हथियार यूज होते थे, कहाँ कहाँ कौन कौन सी जगह है जहाँ पर ये हथियार यूज हुए हैं और इनका जो समय पीरियड है वो कितना है तीनों का। तो ये सब सारी चीज़ें हम अगले वीडियो में देखेंगे। तो ये वाला वीडियो सिर्फ उससे पहले की क्या-क्या परिस्थितियाँ रही हैं और किस प्रकार से जलवायु परिवर्तन होने से एक जो आज, आज हम मानव हैं उनका कैसे डेवलपमेंट और उत्पत्ति विकास सारा एक क्रम में चला है उसको हमने देखा। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा चीज़ें याद रखने की नहीं है, सिर्फ एक बार अगर हमने इसको पढ़ लिया तो हमारे दिमाग में ये सारी चीज़ें रहेंगी और अगर एक आध क्वेश्चन एग्ज़ाम में आता है तो हम उसको आसानी से कर ले जाएँगे। तो स्टूडेंट आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये टॉपिक पसंद आया है तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।